नमस्कार दोस्तों, Easy2Learn में फिर से एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत है। कल हमने बैक ईएमएफ के बारे में डिस्कस किया था। आज हम देखने जा रहे हैं voltage equation of motor. Motor का जो voltage इक्वेशन है उसके बारे में आ, हम डिस्कस करेंगे और maximum power के लिए क्या-क्या कंडीशंस होते हैं वो भी आज हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हम voltage equation of motor. सबसे पहले voltage equation of motor देखेंगे। दोस्तों, कभी जब भी हम किसी मोटर को, जब भी हम किसी मोटर को, मोटर है ये मेरी, इसको हम अगर सप्लाई देते हैं, इसको अगर मैं सप्लाई दे रहा हूँ, जब मैं सप्लाई दे रहा हूँ इसका मतलब मैं voltage सप्लाई इस मोटर को दे रहा हूँ, तब ये दो चीज़ों को ओवरकम करता है, यानी कि दो चीज़ों को ये सप्लाई फेड करता है। किसके हम सप्लाई किसको देते हैं? आर्मेचर को। डीसी मोटर में हम सप्लाई किसको देते हैं? आर्मेचर को। तब ये दो चीज़ों को ओवरकम करता है। एक तो बैक ईएमएफ को, जैसे कि हमने बैक ईएमएफ में देखा था, बैक ईएमएफ की कंडीशन क्या थी, ईबी इक्वल्स टू we अगर रहेगा तो मो-, मोटर स्टॉप हो जाएगी। मोटर क्या हो जाएगी? एकदम स्टॉप हो जाएगी, रोटेट नहीं करेगी। अगर मुझे मोटर रोटेटिंग कंडीशन में रखनी है या फिर मोटर, मोटर रोटेट करना है तो मेरा ईबी हमेशा क्या रहना चाहिए? कम रहना चाहिए। किससे? सप्लाई voltage से, यानी कि मेरा सप्लाई voltage बहुत ज़्यादा चाहिए। किससे ज़्यादा चाहिए? किससे? बैक ईएमएफ से। यानी कि मुझे एक कंडीशन तो बैक ईएमएफ को ओवरकम करना है, इसलिए भी voltage सप्लाई देना है। और दूसरा आर्मेचर में जो लॉस, आर्मेचर के जो ओहमिक, ओहमिक लॉस होते हैं, जैसे कि आई ए आर ए, हमने जनरेटर में देखा था आई ए आर ए क्या होता है, कौन सा लॉस होता है, किस तरीके से इसका पूरा विवरण हमने जनरेटर में देखा था। तो अभी रिपीट करने की मेरे ख्याल से तो कोई भी ज़रूरत नहीं है। आई ए आर ए जब भी आ, ये वर्ड, ये दो टर्म आएगी तब हमको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि हमने इससे पहले आई ए और आर ए देखा है। हाँ, तो ये दो, ये आई ए आर ए जो ड्रॉप होता है उसको ओवरकम करने के लिए या, या फिर उसको उ, उसके लिए हम voltage सप्लाई देते हैं, या फिर बैक ईएमएफ को ओवरकम करने के लिए, ये दोनों के लिए, ये दोनों के लिए हम voltage सप्लाई देते हैं। ठीक है। The voltage V, the voltage V applied across the motor armature has to overcome the back EMF. पहला point, overcome the back EMF. Second point, supply the armature ohmic drop. Supply the armature ohmic drop. तो मैं इससे ये लिख सकता हूँ, जो मेरा सप्लाई voltage है, मैं जो मोटर को देने वाला हूँ उसको अगर मैं डिवाइड कर दूँ, यानी कि वो टू पार्ट, इन दोनों को जा रहा है, एक हमारा ये जो ओहमिक ड्रॉप है आर्मेचर का और बैक ईएमएफ को, इन दोनों को जा रहा है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ, E B plus I A R A, ये लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। यही तो है हमारा voltage equation of motor, दूसरा क्या है, यही है हमारा voltage equation of motor. This is known, known as voltage equation of motor. यही हमारा क्या हो जाएगा, voltage equation of motor. अब मैं क्या, अब मैं क्या करता हूँ, इस पूरे इक्वेशन को मैं आई ए से मल्टीप्लाई करता हूँ, मल्टीप्लाई बाय आई ए, मैं आई ए से इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या हो जाएगा मेरा, V I A equals to E B I A plus I A square R A हो जाएगा। मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने सिंपली पूरे इक्वेशन को आई ए से मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए मैं ये वी ए आई ए को ले लेता हूँ, V I A, V I A को ले लेता हूँ। ये कौन सा सप्लाई है मेरा, voltage सप्लाई, जो मैं बाहर से मोटर को दे रहा हूँ, ये voltage सप्लाई है। इसकी वजह से जो आर्मेचर में करंट फ्लो होगा वो कौन सा होगा, आई ए। इसीलिए ये क्या रहेगा, electric input to the armature हो जाएगा ना। ये power है ना, we into आई क्या हो जाता है, power. ये इसका मतलब ये क्या है, हम मोटर को जो है वो इनपुट को कौन सा देते हैं, power देते हैं ना, इलेक्ट्रिक सप्लाई देते हैं मोटर को। इसका मतलब क्या दे रहे हैं, power. Power का फॉर्मूला क्या है, we into आई, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा मेरा, electric input to the armature, electric input to the armature, ठीक है। अब मैं इसको ले लेता हूँ, ई बी आई ए, ये क्या हो जाएगा मेरा, ये हो जाएगा electric equivalent of mechanical power, electric, electric equivalent of mechanical, mechanical power develop in the armature, develop in armature. मेरा मैकेनिकल power कहाँ पे डेवलप हो रहा है, आर्मेचर पे हो रहा है ना, फील्ड पे तो नहीं होगा। ये जाहिर सी बात है कि मैकेनिकल power मेरा कहाँ पे डेवलप हो, होगा, वो मैकेनिकल power होगा डेवलप आर्मेचर पे। ये सीधी सी बात है दोस्तों, इसी, इसीलिए ई बी आई ए क्या हो जाएगा मेरा, electric equivalent of mechanical power develop in the armature. अब ये टर्म, ये टर्म देखिए दोस्तों, इसके बारे में हमने बहुत ज़्यादा यानी कि बार बार इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। जब हम जनरेटर पढ़ रहे थे ना, तब इसके बारे में बहुत बार डिस्कस किया था। बहुत से लोगों को जल्दी समझ में आ गया होगा ये क्या है। जब हम लॉसेस की बात करते हैं, जब हम जनरेटर में लॉसेस की बात कर रहे थे, तब इस ये टर्म बहुत ज़्यादा आएगी। ये क्या है हमारा, ये कॉपर लॉस है कि नहीं है? सी यू, जिसको हम सी यू लॉस बोलते हैं, कॉपर लॉस है कि नहीं? हाँ, इसीलिए ये क्या हो जाएगा मेरा, I square A R loss, I square R loss क्या हो जाएगा ये, कॉपर लॉस इन आर्मेचर। अब देखिए आई स्क्वायर आर ये कौन सा लॉस होता है हमारा, कॉपर लॉस। लेकिन ये किसके बारे में बात कर रहे हैं हम, आर्मेचर के बारे में। इसीलिए मैंने सफिक्स में ए, ए आ, आई के सफिक्स में ये दिया, आर के सफिक्स में भी ये दिया, क्योंकि करंट की भी बात मैं किसकी कर रहा हूँ, आर्मेचर की, और रेजिस्टेंस की भी बात मैं किसकी कर रहा हूँ, मैं आर्मेचर की ही बात कर रहा हूँ। इसीलिए ये कॉपर लॉस भी किसका होगा, आर्मेचर का। सी यू लॉस यानी कि copper loss in armature, copper loss in armature. ये है हमारा voltage इक्वेशन, ये है हमारा voltage इक्वेशन। जैसे कि मैं voltage सप्लाई एक्स्ट्रा बाहर से दे रहा हूँ किसी भी मोटर को, तो उसको रोटेट होने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले पहले तो उसको बैक ईएमएफ को ओवरकम करना पड़ेगा, फिर उसको ओहमिक ड्रॉप को भी सप्लाई देना पड़ेगा। जो आर्मेचर का ओहमिक लॉस होता है, ओहमिक ड्रॉप होता है, उसको भी सप्लाई देना पड़ेगा, यानी कि उसको भी ओवरकम करना पड़ेगा। इन दोनों को ओवरकम करने के बाद ही हमें मैकेनिकल आउटपुट मिलेगा। इसीलिए मेरा एक्सटर्नल voltage जो मैं बाहर से सप्लाई दे रहा हूँ मोटर को, तब मेरा इक्वेशन क्या आ जाएगा, E B plus I A R A, ये इक्वेशन मेरा आ जाएगा। अब देखिए ये जो आई स्क्वायर आर लॉस, ये जो आई स्क्वायर आर है, ये मेरा लॉस है, ठीक है। अब ये जब लॉस माइनस हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, उसके बाद ही मुझे आउटपुट मिलेगा। मोटर का जो मैकेनिकल आउटपुट है उसके बाद ही मिलेगा ना। हमने एक बार देखा था, फिर भी एक बार हम रिकॉल कर लेते उसको। देखिए अगर मेरा इनपुट है, ये मेरा इनपुट है। इनपुट के बाद क्या power डायग्राम, डायग्राम में हमने ये सब देखा था, लेकिन फिर भी एक बार रिकॉल करते हैं। इनपुट, इनपुट के बाद क्या होता है, लॉस, लॉस, उसके बाद में हमें जाके आउटपुट मिलता है, बराबर है। जब मैं इनपुट दूंगा तब उसके लॉसेस माइनस करने के बाद मुझे आउटपुट मिलेगा ना। ऐसा तो नहीं है कि अगर मैंने हंड्रेड परसेंट इनपुट दे दिया तो मुझे हंड्रेड परसेंट ही, हंड्रेड परसेंट ही उसका आउटपुट मिल गया, ऐसा नहीं होता। ऐसा सिर्फ आइडियल मशीन में होता है, और आइडियल मशीन अभी प्रेजेंट है क्या? नहीं, आइडियल मशीन हम बना नहीं सकते, उसमें कुछ ना कुछ लॉस ज़रूर होगा। इसीलिए हमें हंड्रेड परसेंट के नीचे ही, हंड्रेड परसेंट के नीचे ही हमें उसका आउटपुट मिलेगा या फिर उसकी इफिशियंसी मिलेगी। इसका मतलब इनपुट देने के बाद जो लॉसेस होंगे वो माइनस करके जो हमें एनर्जी मिलेगी वही हमारा आउटपुट रहेगा। Hence out of the armature input some is wasted in I square R loss and it rest in rest in convert into the mechanical power within the armature. ये देखिए, within the armature, within the armature, within the armature बोला है इन्होंने, क्योंकि विद इन द आर्मेचर ही कन्वर्ट करेगा। आई स्क्वायर और लॉस, लॉस कट होने के बाद, माइनस होने के बाद जो मिलेगा वो विद इन द आर्मेचर, क्योंकि आर्मेचर के पास और भी तो बहुत ज़्यादा लॉसेस होते हैं, और भी तो बहुत सारे लॉसेस होते हैं ना, वेयर एंड टेयर लॉस जिसको हम मैकेनिकल लॉस बोलते हैं, मैंने उस, हमने उसके बारे में अभी तक बात नहीं की है, इसीलिए मैंने, अ, इसीलिए यहाँ पे विद इन द आर्मेचर ये वर्ड्स यूज हुआ है, विद इन द आर्मेचर, क्योंकि अगर मैं पूरे लॉसेस के बारे में आर्मेचर का आउटपुट अगर बोलता, मैं जो हमें रोटेटिंग मिलता है उसका आउटपुट अगर हम बोलते तो उसमें हमें और मैकेनिकल लॉसेस भी हमें, अ, माइनस करने पड़-, अ, पड़ते थे। इसीलिए सिर्फ मैं अभी बात हमारी चालू है आई स्क्वायर आर लॉस की, इसीलिए विद इन द आर्मेचर की बात हमने की है। Hence out of the armature input some wastage in I square R loss, the rest is convert into the mechanical power within the armature. यानी कि इनपुट देने के बाद सबसे पहला लॉस हमारा क्या होगा, आई स्क्वायर आर लॉस। उसके बाद आर्मेचर को, अ, मैकेनिकल power के लिए आउटपुट मिले, आउटपुट मिलेगा। चलो एक छोटा सा, अ, छोटे से डायग्राम से हम इसको और अच्छे से देख लेते हैं, शायद अच्छे से समझ में आ जाए। मैंने इनपुट दे दिया मोटर को, उसके बाद आई स्क्वायर आर लॉसेस हो गए।
आई स्क्वायर आर लॉस हो गया, ठीक है। उसके बाद ये इनपुट पहले तो आपको पता है फील्ड में जाएगा, उसके बाद रोटर को मिलेगा। आई स्क्वायर आर लॉसेस होने के बाद रोटर को, रोटर के पास जाएंगे। समझ लीजिए मेरा यहाँ पे रोटर, आर्मेचर, सॉरी आर्मेचर इसको मिले, उसके बाद आर्मेचर मिलने के बाद आर्मेचर रोटेट होगा, आर्मेचर जो है रोटेट होगा, उसके पास भी तो खुद के लॉसेस होंगे ना, जैसे कि बेयरिंग में होता है friction and wear and tear loss, um, brushes में होते हैं कॉन्टैक्ट, ब्रश कॉन्टैक्ट में लॉस होते हैं हमारे, फ्रिक्शन लॉस, यानी कि friction loss, wear and tear loss होते हैं ना हमारे। यहाँ पे भी मैकेनिकल लॉसेस होंगे, मैकेनिकल लॉस। उसके बाद जाके हमें आउटपुट मिलेगा, उसके बाद जाके हमें आउटपुट मिलेगा। ल-, यहाँ इस पॉइंट में हमने सिर्फ आई स्क्वायर आर की बात की है, इसीलिए हमने विद इन द आर्मेचर की, विद इन द आर्मेचर ये वर्ड यूज किया है। विद इन द आर्मेचर, हम इससे आगे नहीं गए, हम इससे आगे नहीं गए, आर्मेचर, आर्मेचर तक ही सीमित है हम, इसीलिए, अ, अ, हमने विद इन द आर्मेचर ये वर्ड यूज किया। The motor efficiency is given by the ratio of pow-, of power developed by the armature to its input. अब देखिए इफिशियंसी की बात आ गई, तो अब देखिए इफिशियंसी का फार्मूला क्या है हमारा, efficiency is equal to output upon input, input into hundred, ठीक है। अब एफिशिएंसी इक्वल्स टू, अगर आपने नोट डाउन किया होगा तो इससे पहले स्लाइड में हमने देखा था मोटर का इनपुट क्या था, आपने अगर नोट डाउन किया होगा तो आपको पता ही होगा। आप मोटर का इनपुट, हम मोटर का इनपुट क्या दे रहे थे, वी आई ए दे रहे थे, ठीक है। और मोटर का आउटपुट क्या था, इलेक्ट्रिक, अ, electrical equivalent of mechanical power develop in the armature, ऐसा हमने कुछ लिखा था। क्या, किसके बारे में लिखा था ऐसा, E, E B, sorry, E B I A लिखा था, ये मैकेनिकल पावर आउटपुट लिखा था हमने, ठीक है। इसका मतलब हमें आउटपुट भी मालूम, अ, पता है और इनपुट भी पता है, इंटू हंड्रेड। अब देखिए आई ए आई ए कैंसिल हो गया मेरा, तो यहाँ पे क्या मिला मुझे, ई बी अपॉन वी, वही इस पॉइंट में कहा गया है। एफिशिएंसी किसका रेशियो है, power develop by the armature, power develop by the armature to the input. Power develop by armature कौन सा है, ई बी, और इनपुट क्या दे रहे हैं हम, वी दे रहे हैं, यही हमारी इफिशियंसी हो जाएगी। अब देखिए मैं फिर से एक बार इफिशियंसी का फार्मूला लिख लेता हूँ। Efficiency equals to E B upon V. यहाँ पे देखिए अगर मेरा ई बी ज़्यादा होता है, मान देखिए इस, इस फार्मूले के मुताबिक अगर मेरा ई बी ज़्यादा होता है, ई बी अगर मेरा इंक्रीज हो जाता है तो मेरी इफिशियंसी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। अगर मेरा we increase होता है तो मेरा मेरी इफिशियंसी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, इफिशियंसी डिक्रीज हो जाएगी। यानी कि इफिशियंसी किस, किस पे डिपेंड करती है, ई बी पे, यानी बैक ई एम एफ पे। अब देखिए हमारे घर में जो सप्लाई आता है उसका voltage कैसे होता है, कांस्टेंट। हम जहाँ पे भी power सप्लाई रेफर करते हैं या फिर power सप्लाई का यूटिलाइजेशन करते हैं तो हम इंडिया में, एज पर इंडिया में या फिर कहीं पे भी हम voltage को कांस्टेंट रखते हैं। जैसे कि हमारे घर में कितने कांस्टेंट voltage आता है, 230 वोल्ट, ठीक है ना, 230 वोल्ट कांस्टेंट। तो किसी भी, किसी भी इक्विपमेंट के लिए हम voltage कांस्टेंट रखते हैं, करंट हमारा वेरिएबल होता है। इसका मतलब हम जो मोटर को सप्लाई देने वाले हैं वो भी कांस्टेंट voltage ही होगा। उसके अंदर सब, पा, पा, मोटर को जो हम सप्लाई दे रहे हैं उसका भी voltage कैसा होगा, कांस्टेंट होगा। इसका मतलब हम वी, वी को तो नहीं चेंज कर सकते ना, वी को हम चेंज नहीं कर सकते हैं मोटर के लिए। इसीलिए क्या करते हैं, इसीलिए हम अगर V B, sorry E B back E M F के बारे में अगर हम सोचे तो इफिशियंसी कम ज़्यादा हो सकती है। इसका मतलब ई बी यानी कि बैक ई एम एफ इंक्रीज करता हूँ मैं तो इफिशियंसी भी इंक्रीज करता हूँ। और बैक ई एम एफ इंक्रीज कैसे होगा या फिर डिक्रीज कैसे होगा, इसका मतलब बैक ई एम एफ चेंज कैसे होगा, ये हमने कल के इक्वेशन में देखा था जब हमने कल बैक ई एम एफ पढ़ा था। ये सब चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड है, इसीलिए एक भी लेक्चर आप मिस मत कीजिए, यही मेरा आपसे कहना है। जिन्होंने भी बैक ई एम एफ का बैक, बैक ई एम एफ, अ, समझ में नहीं आया वो, अ, पिछले, अ, इससे पहले वीडियो में जाके देख सकते हैं। तो इससे कंक्लूजन क्या निकलता है हमारा, if E B, if E B is greater then efficiency is more. ठीक है, अगर ई बी हमारा ज़्यादा है तो इफिशियंसी हमारी क्या होगी, ज़्यादा होगी। लेकिन, लेकिन यहाँ तक, यहाँ तक तो सब ठीक है, लेकिन ई बी, ये भी कंडीशन हमें ध्यान में रखना है। ई बी अगर इतना ज़्यादा होगा, सप्लाई voltage से भी ज़्यादा होगा अगर ई बी, तो हमारा मो-, हमारी मोटर कैसे वर्क करने लगेगी, motor, motor act as a generator. E B अगर हमारा, अ, ज़्यादा हो, motor act as a generator.
Consideration for maximum power, consideration for maximum, the gross mechanical power is developed by. अब ग्रॉस मैकेनिकल power, power किससे जनरेट, डिनोट करते हैं हम, पी से। ग्रॉस मैकेनिकल power, इसलिए ये हम सफिक्स में मैंने एम लिख दिया है, ठीक है। क्या होगा हमारा इनपुट, हम क्या देते हैं, वी आई ए, ठीक है। इसका मतलब हम सप्लाई क्या दे रहे हैं, वी वोल्ट दे रहे हैं। किसी भी मोटर को हम सप्लाई क्या दे रहे हैं, वी दे रहे हैं। उसमें से वो, वो सप्लाई हम किसको देते हैं, आर्मेचर को। वो उसमें से फ्लो होने वाला करंट कौन सा है, आई ए है। इसीलिए मैंने power क्या लिख दिया, वी आई ए, ठीक है। अब लॉसेस भी होंगे ना, इनपुट देने के बाद लॉसेस भी तो होंगे, वो लॉसेस माइनस करने के बाद ही मुझे मैकेनिकल power मिलेगा ना। इसीलिए मेरे लॉसेस कौन से हैं, I square R, I square R loss, लेकिन किसके, आर्मेचर के, ठीक है। इस इक्वेशन को मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ आई ए से, differentiate with respect to I A, I A से मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ P M D I A equals to क्या होगा फिर, V minus two I A R A हो जाएगा। अब इसको क्या कर देता हूँ मैं, इक्वेटिंग टू जीरो, इसको जीरो के साथ इक्वेट कर देता हूँ। डिफ्रेंशिएट करने के बाद मैं इसको इक्वेट टू जीरो कर देता हूँ। देयरफॉर, देयरफॉर अगर सिर्फ मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है आई ए आर ए की, तो क्या हो जाएगा, ये, अ, टू को मैं इस तरफ लेके जाता हूँ, we by two हो जाएगी। इस कुछ भी नहीं किया मैंने, सिंपल सा, सिंपल सा मैंने ट्रांसफ़र किया है। वी क्या है मेरा, V minus two I A R A, ठीक है, इक्वल्स टू डी, ठीक है। अब मैं क्या किया कर दिया, इक-, इसको मैंने जीरो के साथ इक्वेट कर दिया है, सॉरी यहाँ पे जीरो, जीरो के साथ इक्वेट कर दिया है, तो ये क्या हो जाएगा, ये इस साइड में आ जाएगा, V is equal to two I A R A, V इस टू को इधर लेके आ जाइए, V by two equals to I A R A, आ गया ना ये, यही टर्म तो मैंने लिखी है। बट मेरा वोल्टेज का इक्वेशन क्या था, बट मेरा वोल्टेज का इक्वेशन क्या था, वोल्टेज का इक्वेशन अभी अभी हमने देखा, V equals to E B plus I A R A, ये था, ठीक है। अब मैं आई ए की वैल्यू डाल देता हूँ यहाँ पे, आई ए की वैल्यू डाल दे, देता हूँ, V equals to, V equals to E B plus ये आई ए, आई ए आर की वैल्यू क्या है, we by two, ये डाल दी मैंने we by two, यहाँ तक ठीक है। मैं इधर लिख लेता हूँ वी, वी माइनस, इसको मैं इधर लेके जाता हूँ, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड पे V minus V minus V upon two equal to E B, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, V by two equal to E B, इसका मतलब E B equal to V by two हो गया, we by two. ये कंडीशन क्या है हमारे maximum power के लिए, maximum power अगर हमें चाहिए तो ई बी के मुकाबले voltage सप्लाई आधा चाहिए। ये इस कंडीशन का कहना क्या है, अगर हमें maximum power कलेक्ट करना है किसी भी मोटर से, ग्रॉस power किसी भी मोटर से maximum power कलेक्ट करना है तो हमारा back E M F sorry voltage supply जो है बैक ई एम एफ से आधा चाहिए, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन ये पॉसिबल है क्या? नहीं, ये सिर्फ आइडियल कंडीशन में ही पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है। ये, ये क्यों पॉसिबल नहीं है, ये कुछ पॉइंट के थ्रू हम देखते हैं। The gross mechanical power developed by a motor is maximum when the back EMF equals to the half of the applied voltage. जैसे कि मैंने अभी अभी हमने एक कंडीशन देखी थी, जब भी मेरा back EMF equals to half of the applied voltage, इसका मतलब E B, E B equals to V by two होगा, तभी मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा। This condition is however not realise in the practice, यानी कि प्रैक्टिकली हम इसको नहीं कर सकते हैं। Because क्यों नहीं कर सकते हैं, in that case the current would be much beyond the normal current of the motor. क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये जो करंट है ये बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा हो जाएगा किसके मुकाबले, नॉर्मल करंट के मुकाबले। जो हमारे मोटर में नॉर्मली जो करंट होता है, जो नॉर्मली करंट फ्लो होता है, उसके मुकाबले वो फ्लो होने वाला करंट वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसीलिए ह-, ये कंडीशन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, इसीलिए ये कंडीशन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। Moreover, half of the input would be wasted in the form of and form of and taking other losses. जो इनपुट का इनपुट जो है हम मोटर को देते हैं वो सिर्फ आई स्क्वायर आर लॉसेस में ही तो नहीं जाते ना, वो और भी तो लॉसेस होते हैं, जैसे कि मैग्नेटिक लॉसेस होते हैं और मैकेनिकल लॉसेस होते हैं। जैसे ये लॉसेस हमने जनरेटर में देखा है, इसीलिए मैं यहाँ पे सिर्फ उनके नाम इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसीलिए मैं यहाँ पे उसके नाम इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि हमने जनरेटर में ये सभी लॉसेस देखे थे, इसके हमने डिटेल में डिस्कस किया था। इसीलिए देखिए यहाँ पे मैं जो आई स्क्वायर आर लॉस के अलावा भी हमारे मशीन में लॉसेस होते हैं। कौन से मैकेनिकल लॉसेस हो गए, वेयर एंड टीयर लॉसेस हो गए, मैग्नेटिक लॉसेस हो गए, ये सब भी तो लॉसेस होते हैं, ये भी तो ओवरकम करते हुए हमें आउटपुट मिलता है ना। Into into the consideration of the motor efficiency will be well below fifty, below fifty. इसीलिए हमें किसी भी रोटेटिंग मशीन की, चाहे आप एसी मशीन की बात करो, चाहे Dc Machine की बात करो, सॉरी रोटेटिंग मशीन, चाहे वो एसी हो या डीसी हो, रोटेटिंग मशीन की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, कोई भी रोटेटिंग मशीन की इफिशियंसी बहुत ज़्यादा नहीं होती as compare to stationary machine. अब देखिए स्टेशनरी मशीन का यहाँ पे थोड़ा सा मैं इंट्रोड्यूस कर देता हूँ, लेकिन जब हम पढ़ेंगे तब आपको अच्छे से डिटेल में समझ में आएगा। स्टेशनरी मशीन कौन सी है? कोई लोग बोलेंगे कि हमने देखी नहीं है, लेकिन मैं बताता हूँ सबने देखी है। ट्रांसफार्मर क्या है? ट्रांसफार्मर भी तो हमारी एक मशीन ही है ना, एसी मशीन है ना, वो भी तो वो भी तो स्टेशनरी है, वो तो स्टेशनरी है ना, वो रोटेटिंग है क्या, उसमें कोई पार्ट मूविंग है क्या? नहीं, वो स्टेशनरी है। इसलिए मैंने दो वर्ड्स यूज़ किए यहाँ पे, रोटेटिंग मशीन और स्टेशनरी मशीन। रोटेटिंग मशीन को कौन से हो गई? हमारी मोटर या फिर जनरेटर, ये रोटेटिंग मशीन हो गई। इससे इसमें रोटेटिंग के लॉसेस ऐड हो जाते हैं, रोटेशन के mechanical losses, wear and tear losses, brush contact losses, बहुत सारे ब्रश फ्रिक्शन लॉसेस, ऐसे बहुत सारे जिस जैसे हमने इससे पहले जनरेटर में डिस्कस किए थे, ये सब लॉसेस इसमें ऐड हो जाते हैं। इसीलिए इसकी इफिशियंसी हमें बहुत कम मिलती है as compare to stationary machine. Stationary machine में कौन से लॉसेस लॉसेस होते हैं? आ, समझ लीजिए स्टेशनरी मशीन में आयरन लॉसेस और कॉपर लॉसेस, इसके अलावा तो उसमें ज़्यादा लॉसेस होती नहीं क्योंकि उसमें रोटेटिंग पार्ट होता नहीं, तो मैकेनिकल लॉसेस होने की उसमें कोई भी गुंजाइश नहीं है, इसीलिए उसकी इफिशियंसी बहुत ज़्यादा होती है, eighty five percent, eighty percent, ninety percent, ninety five percent ऐसे चली जाती है ट्रांसफार्मर की इफिशियंसी। बट मोटर की इफिशियंसी ऑलवेज कम होती है एज कंपेयर टू स्टेशनरी या फिर ट्रांसफार्मर के मुकाबले। तो आज हमने देख लिया voltage equation of motor and consideration of maximum power, ये दो टॉपिक आज हमने देख लिए। कल हम इसके एक दो न्यूमेरिकल देख लेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।